जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से और एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज का ये वीडियो pm yasasvi के हर एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि आज का ये जो वीडियो है ना, pm yasasvi के जितने सारे विद्यार्थी हैं, जो लोग चाहता है कि pm yasasvi के अंतर्गत हम लोग को पैसा मिल जाए, तो उन सारे विद्यार्थी जिसका जो भी डाउट है मैं यहाँ पर क्लियर करूँगा। देखिए आज का हमारा टॉपिक है, आज का हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे, देखिए कौन कौन से विद्यार्थी को पैसा मिलेगा। जैसे जो भी योजना होता है, जो भी चीज़ें होती हैं, उसके अंतर्गत एक चीज़ें होती हैं कि इन्हीं विद्यार्थी को मात्र मिलेगा। तो कौन से विद्यार्थी को मिलेगी आप लोगों को पास में जानकारी होना जरूरी है। तो इसको, इस डाउट को ही मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, जैसा कि पता होगा कि pm yasasvi के एग्जाम जब से कैंसिल हो चुके हैं तब से बच्चों लोग परेशान में हैं कि अगर हम अप्लाई कर देंगे, हमारा 60% रिजल्ट है तो हमारा जो है ना पैसा हमारे अकाउंट में आ जाएंगे। तो जी हाँ दोस्तों, ऐसा बात नहीं है। तो इसके बारे में हम फुल डिटेल जैसा कि बता रहे हैं आपको बताएंगे, तो वीडियो पर बने रहो। चाहे 5 से 10 मिनट का वीडियो है दोस्तों, वक्त निकाल कर देख लो ताकि आप डाउट में संख्या में ना रहें, ठीक है। तो वीडियो पर बने रहें और वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। एंड then आप लोग जितने सारे विद्यार्थी चाहते हैं इस चैनल के साथ पढ़ाई करना, वो लोग कंटिन्यू इस चैनल पर सब्सक्राइब करें, देन ऑल पे प्रेस करें। आप लोग के पास pm yasasvi के रिगार्डिंग जो है ना जो भी अपडेट आएगा समय पर पाने ना भी बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, तो वो अपडेट मिल जाएंगी। तो आप लोग चैनल को क्या करना, सब्सक्राइब करना। बार बार हम दोबारा तीन बार चार बार पुकार दिए, बोल दिए। तो चलिए अब हम बात करना शुरू करते हैं। तो देखिए पैसा जो है ना एक कैटेगरीज होती है कि मात्र इन सारे विद्यार्थी को मिलेंगे। तो इसी के अंतर्गत देखिए कौन-कौन से विद्यार्थी को मिलेंगे, एक साधारण सा पेज लेते हैं और एक एक चीज़ को समझते हैं। तो दोस्तों देखिए ध्यान से आप लोग एक एक चीज़ को क्लियर करना, ठीक है। तो दोस्तों एक स्टूडेंट्स को बता दें कौन-कौन से विद्यार्थी को मिलेंगे, तो आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ पर हम लिख रहे हैं ताकि आप लोगों को डाउट भी क्लियर हो जाए और आप लोग दोस्तों इसके अप्लाई कर सकें, है ना। और इस पर मैं दोस्तों मैंने कई वीडियो दिया हूँ ऑलरेडी, ताकि आप लोग उस सारे वीडियो को देख करके आवेदन कर सकें, registration कर सकें। registration करना नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग उस वीडियो को देखिए, जानकारी लीजिए। अगर आपको कुछ भी नहीं पता है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए देखिए सबसे पहला विद्यार्थी को मिल जाएगा ओबीसी वाले जितने भी विद्यार्थी इन लोगों को मिलेगा। और देन आप लोगों के पास ईबीसी, ठीक है, ईबीसी एंड डीएनटी, ठीक है, एंड डीएनटी, ठीक है, इन सारे विद्यार्थियों को मिलेंगे। लेकिन बच्चे लोग को पता नहीं है कि ईबीसी डीएनटी इसमें कौन कौन से कैटेगरीज आते हैं। तो एक एक चीज़ को हम दोबारा बता रहे हैं साफ साफ अच्छे लैंग्वेज में, ताकि आपको क्लियर हो सके और आप लोग आवेदन से पीछे ना रहें, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको बात करें तो ओबीसी, जैसे कि पता होगा ओबीसी वाले कौन-कौन से विद्यार्थी आते हैं, ठीक है। देन आप लोग को बता दें जितने सारे एससी के विद्यार्थी, एससी कैटेगरी के, उन सारे विद्यार्थियों को मिलेंगे। देन जितने सारे विद्यार्थी एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं उन लोगों को भी मिलेगा। साथ ही साथ जितने सारे विद्यार्थी घुमंतु, ठीक है, घुमंतु जाति के हैं उन लोगों को भी मिल जाएगा। तो इतने सारे जाति के विद्यार्थी जो भी हैं उन लोगों को पैसा मिल जाएगा। लेकिन बच्चे और एक चीज़ कन्फ्यूजन में है, तो कन्फ्यूजन क्या है सर, तो दोस्तों बोल रहे हैं कि सर हमारा जो है 60% रिजल्ट तो है, ठीक है, है ना, सिक्सटी प्रतिशत रिजल्ट तो है, तो क्या सर हम लोगों का सिलेक्शन होगा? तो दोस्तों आप लोग मतलब बिना घबराएं बात को समझिए पहले, है ना। बहुत सारे विद्यार्थी आप लोग बात समझते नहीं हो और आप दोस्तों आवेदन जो है डिमोटिवेट होकर नहीं करते हो। देखिए ये आपके पास कौन कौन से चीज़ें मतलब से देखी जाएंगी, उसके बाद सिलेक्शन होगा, इसको एक बार जान लीजिए। हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर रहे हैं। तो देखिए वैसे विद्यार्थी जिसका सिक्सटी प्रतिशत है, मान लीजिए उसका भी सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है, ऐसा भी नहीं है कि नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग देखिए, मान लीजिए किसी का नाइन्टी प्रतिशत आया हुआ है, तो किसी का एट्टी प्रतिशत और किसी का मान लीजिए सेवेंटी प्रतिशत और किसी का मान लीजिए सिक्सटी प्रतिशत। लेकिन जो नाइन्टी प्रतिशत वाले हैं वो ओबीसी कैटेगरी से हैं, देन जो एट्टी प्रतिशत है, मान लीजिए ये आप लीजिए, मान लीजिए आपके लिए है ना, ये मान लीजिए कोई कैटेगरी से है, ये भी मान लीजिए ओबीसी कैटेगरी से है, लेकिन ये जो सिक्सटी प्रतिशत वाले विद्यार्थी है ये मान लीजिए क्या है, एसटी कैटेगरी के है। तो इसमें दोस्तों देखा जाएगा आरक्षण के बेसिस पर। मान लीजिए मान लीजिए और एक चीज़ बता देते हैं यहाँ पर, ठीक है, मान लीजिए ये भी है और मान लीजिए सेवेंटी प्रतिशत वाला जो है ये मान लीजिए एसटी से है, ठीक है, एसटी से हम एग्जांपल ले रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, आपके पास आरक्षण को देखते हुए सिलेक्शन किसको किया जाएगा पता है? देखिए ना नाइन्टी को नाइन्टी को बल्कि सेवेंटी को कर सकता है, ठीक है, क्योंकि आरक्षण ज़्यादा है। इस कारण से आप लोग इस बात को गौर कीजिएगा। मान लीजिए कोई एससी कैटेगरी के विद्यार्थी हैं लेकिन वो डिमोटिवेट हो रहे हैं, तो आप लोग को डिमोटिवेट नहीं होना है मेरे दोस्त, ठीक है। ये आप लोग के पास किन सारे सिर्फ रिजल्ट को देखते हुए नहीं मेरे दोस्त, कान खोलकर समझ लीजिए, है ना, रिजल्ट को देखकर सिलेक्शन नहीं किया जाएगा, ठीक है, आपको कई बार बता चुके हैं, है ना। इसमें आपके पास देखा जाएगा सबसे पहले अपना कैटेगरी, अपना जाति, ठीक है। उसके बाद दूसरा चीज़ देखा जाएगा आपके पास आपका इनकम कितना, आपके जो भी अभिभावक है इनकम। उसके बाद आपके पास देखा जाएगा आप निवास कहाँ से करते हैं, ठीक है, ग्रामीण में, में रूरल में थोड़ा सा अलग होता है, ठीक है, देन जो सिटीज़ हैं उसका थोड़ा सा अलग होता है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए, एब्जॉर्ब करते हुए, है ना, देन रिजल्ट को, देन आपके पास रिजल्ट को देखते हुए देखा जाएगा। उसके बाद आपके पास एक मेरिट लिस्ट बनेगा मेरे दोस्त, और उस मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम होगा तो हंड्रेड परसेंट आपको पैसा मिल जाएंगे, हंड्रेड एंड एक परसेंट आपको पैसा अपने अकाउंट में किसके थ्रू दोस्तों मिलेंगे ये भी जानना जरूरी है। तो दोस्तों ये आप लोगों को पैसा सबसे पहले एक बार इस फ्लो चार्ट को समझिए, है ना, जो कि आपके पास दिया गया था, कहाँ, जो कि आपके पास दिया गया था, जो नोटिस आया था, ठीक है, नोटिस अकॉर्डिंग टू नोटिस की और हम बता रहे हैं, ठीक है, नोटिस अकॉर्डिंग टू नोटिस, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए आपके पास आवेदन, यानी कि सबसे पहले registration किया जाएगा। registration सक्सेसफुल होने के बाद आपके पास एप्लीकेशन लिया जाएगा, ठीक है। ये लेने के बाद ये चला जाएगा किसके ऊपर में, तो ये आप लोगों के पास चेकिंग के ऊपर में चला जाएगा, ठीक है, जिसमें दो तीन बार चेकिंग होगा। पहला स्टेट है ना, डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, उसके बाद आपके पास मेरिट लिस्ट बनेगा, मेरिट लिस्ट में आपका नाम होगा, तो आपके पास डीबीटी के थ्रू, डीबीटी के थ्रू आपका पैसा अपने बैंक में पैसा जो है ये मिल जाएगा, ठीक है। तो इतना सारा प्रोसेस होने के बाद आपको पैसा मिलेंगे। ये मजाक थोड़ी है कि थोड़ा सा डायरेक्ट मिल जाएगा, ऐसा बात नहीं है मेरे दोस्त, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी हैं, सभी को देखते हुए होंगे ये निर्णय ली जाएंगी, ठीक है। इस बार एग्जाम नहीं हुआ तो ये मत सोचना कि 2024 में नहीं होगा, हो सकता है कि 24 में हो, इसमें कुछ रीज़न के वजह से, कुछ कारणों की वजह से एग्ज़ाम नहीं लिया गया, ठीक है। तो 24 की तैयारी अभी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। जो नाइन्थ वाले हैं तो वो तो अभी नहीं होगा, है ना, वो लोग इलेवेंथ में आएंगे तब होगा, ठीक है। जो 24 वाले आगे देखा जाएगा, ठीक है। फिलहाल आप लोगों ने हर एक चीज़ समझ गए होंगे। तो फिर भी अगर कोई डाउट है मन में, कोई शंका है कि हाँ सर ये समझ में नहीं आया, तो कमेंट करना, है ना। इसके सिवाय हम क्या कर सकते हैं बताइए। आप लोगों को हम तैयारी तक करवाए, लेकिन आप लोग जो है ना अगर कोई डाउट में रहे तो आप लोग बताना। देन आप लोगों से, आप लोगों से हम एक हमारी विनती जो है ना है, जो कि आप लोगों से हम करना चाहेंगे। कौन सी विनती सर, क्या बात कर रहे हैं आप, है ना। देखिए जो नाइन्थ वाले, ध्यान सुनिएगा, जो नाइन्थ वाले विद्यार्थी हम उन लोगों से विनती करेंगे। एंड देन जो इलेवेंथ वाले सिर्फ सब्सक्राइब करने के लिए हम नहीं बता रहे हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा मेरा जो है ना एक इम्पोर्टेंट चीज़ इसलिए हम बता रहे हैं। देखिए हम आपको पढ़ाए हैं pm yasasvi के लिए, है ना, तो इस पर आप लोग थोड़ा सा मेरा एक काम कर दीजिएगा मेरे दोस्त, ठीक है। क्या काम सर बता दीजिए जल्दी, हम क्यों नहीं करेंगे भाई, करेंगे, है ना, क्योंकि सर आप हमारे टीचर्स हैं, आपका हमारा भी फ़र्ज बनता है सर, हम आपकी मदद करेंगे। तो जे एन वी class tenth वाले जितने सारे विद्यार्थी हैं उसको बता दीजिएगा class11th के एडमिशन के लिए तैयारी करवाया जा रहा है। तो दोस्तों आप लोग उसको शेयर कर देना, है ना। और नवोदय के किसी भी वीडियो को देखने के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो कि Navodaya class eleventh important questions by Akash Academy point, तो कोई भी वीडियो उठाकर उसको दे देना, या फिर इसी चैनल का लिंक उसको प्रोवाइड कर देना, बोलना कि सब्सक्राइब कर दो क्योंकि इस चैनल पर तैयारी कराई जा रही है। तो दोस्तों इलेवेंथ वाले विद्यार्थी आपका तो जरूर टेंथ का कोई दोस्त होगा तो उसको शेयर कर देना। नाइन्थ वाले अगर आपका कोई भाई बहन होगा तो उसको भी आप लोग टैग कर सकते हो, शेयर आप कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों यही विनती आप लोगों से करेंगे, यही रिक्वेस्ट, ठीक है। तो आप लोग मेरे बात जरूर मानेंगे, ये मुझे आशा है, आप लोगों से उम्मीद है, ठीक है। खैर आप लोग जितना भी चाहें कमेंट करना कि सर हमने ज़रूर शेयर किए हैं, आपकी बात मानते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक आप लोग पढ़ाई करते रहें, आगे बढ़ते रहें। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।